नमस्कार, मैं हूं शंकर विश्वकर्मा और आप देख रहे हैं todaysstatement. टीबी यानी Tuberculosis के बारे में सभी जानते होंगे। यह भी जानते होंगे कि अब इस बीमारी का इलाज बहुत आसान हो गया है, लेकिन Extensively Drug Resistance TB आज भी एक बहुत ही खतरनाक बीमारी बनी हुई है। इस बीमारी से मरने वाले मरीजों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। इस बीमारी में किसी भी दवा का असर होना बंद हो जाता है, लेकिन अमेरिका के डॉक्टरों ने इस बीमारी से निपटने के लिए दवाएं बना ली हैं। देखिए एक खास रिपोर्ट। आमतौर पर टीबी को Tuberculosis के अलावा तपेदिक, राज एक्समा और दंडाणु भी कहते हैं, लेकिन मल्टी Drug Resistance TB यानी MDR TB सबसे विकराल रूप को Extensively Drug Resistance TB यानी XDR TB के नाम से जाना जाता है। अधिकांश तौर पर यह टीबी दवा प्रतिरोधी होती है। ज़्यादातर दवाओं का इस पर असर नहीं होता। आज भी दुनिया भर में इस बीमारी से लोग मर जाते हैं, लेकिन अमेरिका का खाद्य एवं औषधि प्रशासन ने इस बीमारी के लिए तीन दवाओं का एक कोर्स तैयार कर लिया है। WHO की एक रिपोर्ट के अनुसार XDR TB के मामले अन्य टीबी की अपेक्षा कम होते हैं, फिर भी भारत जैसे देश में अब तक 2650 मामले पाए जा चुके हैं। सबसे ज़्यादा मामले भारत, चीन और रूस में पाए जाने का रिकॉर्ड है। एक रिपोर्ट के अनुसार XDR TB एड्स से भी ज़्यादा खतरनाक है। 2017 में पूरी दुनिया में लगभग 13 लाख लोग इस बीमारी से अपनी जान गंवा बैठे हैं। यह बीमारी कितनी खतरनाक है, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस बीमारी से ग्रसित मात्र 34% मरीज ही ठीक हो पाते हैं। अब आप ज़रूर जानना चाहेंगे कि XDR TB होता कैसे है। यह केवल दो कारणों से फैलता है। पहला तो यह कि अगर कोई व्यक्ति टीबी का इलाज करा रहा होता है और गलती से दवाओं का दुरुपयोग हो जाए तो XDR TB पनपने लगता है। दूसरे में अगर एक व्यक्ति XDR TB वाले मरीज के संपर्क में जैसे ही आता है, उसमें भी XDR TB हो जाने की संभावना बढ़ जाती है। अक्सर निम्न माध्यम आय वाले देशों और निम्न आय वाले परिवार के लोगों को XDR TB होता है, क्योंकि स्वास्थ्य सुविधाओं की कमी के चलते XDR TB का पता चल नहीं पाता। अमेरिका ने जो परीक्षण किया है उसमें उसे 90% की सफलता मिल गई है। उम्मीद की जानी चाहिए कि अब दुनिया भर के XDR TB के मरीजों को बेहतर इलाज मिल सकेगा।